Hello everyone, this is doctor Monisha, welcome back to my channel self learning. तो चलिए आज से स्टार्ट करते हैं जून के लिए अपनी क्लासेस को। आज हमारी पहली क्लास है, तो जो भी स्टूडेंट्स Paper 1 की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो हमारे साथ जुड़कर अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को नहीं देखा है तो देखिए, Self Learning हमारे चैनल का नाम है, जिसमें हम बात करते हैं UGC NET, JRF जैसे एग्जामिनेशंस के बारे में। साथ ही साथ में जितने भी टीचिंग एग्जाम्स होते हैं उनके बारे में भी हम डिस्कशन करते हैं। तो अगर पहली बार देख रहे हैं तो एक बार ज़रूर चैनल विजिट कीजिए और बहुत सारी प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर मिलेगी जो कि मैंने कम्प्लीटली कोर्स को कवर करते हुए बनाई है। पिछले सालों में बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ में जुड़कर आगे बढ़े, तो एक बार ज़रूर चेक करें। आ, इसके साथ साथ में अगर आप नोट्स चाहते हैं, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं अच्छे नोट्स अगर आपको मिल जाएं तो आप नोट्स परचेस कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन से। आपको पीडीएफ फॉर्म में नोट्स मिलेंगे, साथ ही साथ में आपको टेस्ट सीरीज भी मिलेगी हर एक यूनिट की। तो एक बार जरूर चेक कीजिए। चेक करने के लिए आपको करना क्या है, आपको हमारा एप्लीकेशन Download करना है और एप्लीकेशन Download करने की प्रोसीजर बिल्कुल सेम है। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स जैसे ही खोलेंगे ना, आपको लिंक मिल जाएगी। अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूजर्स हैं या फिर आईफोन यूजर्स हैं, दोनों की लिंक मिल जाएगी। आपको प्ले स्टोर से Self Learning का ऐप Download करना है और इसका ये लोगो है, यही आपको देखकर Download कर लेना है। और इसमें आपको ढेरों टेस्ट सीरीज वगैरह मिलेंगी, नोट्स मिलेंगे, तो एक बार जरूर चेक करें। हर एक सब्जेक्ट के नोट्स आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं। इसके साथ साथ में जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ में यूट्यूब पर ही पढ़ना चाहते हैं और कंप्लीटली फ्री हमारे साथ क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं, तो आपको करना क्या है, आपको हमारे साथ जुड़ना रेगुलरली है। और टेलीग्राम चैनल पर आप जरूर Download कर लीजिए टेलीग्राम को, क्योंकि इसमें मैं जो भी मैं पढ़ाऊंगी उसकी पीडीएफ को शेयर कर दूंगी, तो आपको रेगुलर बेसिस पे नोट्स मिलते जाएंगे। तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए। और अब बात कर लेते हैं आज के सिलेबस की, यानी कि क्लास की। तो पहली बात तो ये है, जब हम क्लास अटेंड करते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो पहली बात ये कि हमें मालूम होना चाहिए हमें आखिर पढ़ना क्या है। तो देखिए, आपके जो यूनिट है उस यूनिट का जो फर्स्ट पार्ट है, यानी कि पहली यूनिट का जो नाम है वो क्या है, teaching aptitude. ठीक है, अब teaching aptitude का मतलब होता है शिक्षण अभिक्षमता। अभिक्षमता का मतलब कि हम किस तरह से शिक्षण कर सकते हैं, है ना, कितनी क्षमता होती है हमारे अंदर, वो चीज़ देखनी है। तो इसके अंदर पहली बात तो आपको समझना है टीचिंग के बारे में, आखिर शिक्षण क्या होता है, उसके कॉन्सेप्ट को, ऑब्जेक्टिव्स यानी कि उद्देश्यों को, लेवल्स को, कितने प्रकार होते हैं, कितने टाइप होते हैं, है ना, उनको समझना है। इसके बाद में उसकी विशेषताओं के बारे में समझेंगे, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझेंगे। फिर पढ़ेंगे आप लर्नर की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, मतलब एक लर्नर जो होता है उसकी विशेषताओं के बारे में समझेंगे। देखिए, बात यह होगी, अगर कोई सिखा रहा है तो दूसरा सीख रहा है, दोनों ही एक्टिवली पार्ट करते हैं। अगर एक व्यक्ति जो सिखाने वाला है वो तो एक्टिव है, लेकिन जो सीखने वाला है वो डल है, तो ये जो टीचिंग लर्निंग की प्रोसेस है ना, वो फुलफिल नहीं हो पाएगी। इसलिए लर्नर की विशेषताओं पर भी बहुत आवश्यक है कि उस पर भी ध्यान दिया जाए।
तो लर्नर कितने प्रकार के होते हैं, एडोलेसेंस मतलब जो किशोर अवस्था में चले जाते हैं वो लर्नर, जो वयस्क हो जाते हैं, एडल्ट हो जाते हैं वो लर्नर, है ना। और उन पर उनकी सोशल एक्टिविटीज जो होती है, इमोशनल होती है, कॉग्निटिव होती है, इनका क्या प्रभाव पड़ता है। अच्छा, क्या इंडिविजुअल डिफरेंसेस भी कुछ होते हैं, मतलब जो दो व्यक्ति होते हैं उन दो व्यक्तियों में अगर उनके व्यवहार में, स्वभाव में अंतर है तो क्या सीखने में भी अंतर आता है, इस चीज में भी हमें यहाँ पर देखना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है इसमें factor affecting teaching related to support material, industrial material facilities, मतलब जो हम पढ़ाते हैं उसमें क्या क्या चीजें इफेक्ट करती हैं, कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो इफेक्ट करते हैं, इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज कौन सी होती हैं, लर्निंग के लिए एनवायरनमेंट की क्या आवश्यकता होती है, है ना, ये सारी चीजें यहाँ पर क्या इफेक्ट डालती हैं उसको भी हमें देखना है। आगे इसी में हम देखेंगे मेथड्स ऑफ टीचिंग में टीचिंग पर करने की कितने प्रकार की मेथड्स यानी कि विधियां होती है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, भर भर के क्वेश्चंस आते हैं इस टॉपिक से, तो इसको बहुत अच्छे से पढ़ना है। इसके साथ साथ में कुछ इंपॉर्टेंट जो है जैसे कि स्वयं है, एक संस्था है स्वयं, स्वयं प्रभा एक चैनल है, और मॉक एक इंडिविजुअल एक संस्था है जिसके बारे में आपको पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। इनसे क्वेश्चंस भी बहुत आते हैं, इनको हम पढ़ पढ़ेंगे। टीचिंग की जो मेथड है, प्रणाली है, आजकल ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरह से टीचिंग हो रही है, तो उनमें क्या डिफरेंसेस हैं ये आपको समझना है। टीचिंग सपोर्ट सिस्टम के बारे में समझना है कि टीचिंग का जो सपोर्ट सिस्टम है वो क्या क्या है, मतलब कौन सी ऐसी चीजें हैं जो टीचिंग को सपोर्ट करती हैं। सपोज करते हैं जैसे आईसीटी बेस्ड इवेल्युएशन सिस्टम है, जो मतलब कंप्यूटर बेस्ड सिस्टम होता है ना, जो बाहर से है, आपको फायदा देता है। Element and type of evaluation, किस तरीके से इवेल्युएशन का अर्थ होता है मूल्यांकन, मतलब जैसे हमने आपको कुछ पढ़ाया और पढ़ाने के बाद फिर हमें मूल्यांकन भी उतना ही आवश्यक है करना, क्योंकि ये समझना भी जरूरी है कि आपको कितना समझ में आ रहा है। तो ये सारी चीजें आपको इस चैप्टर में पढ़ना है। अब ये जो यूनिट है इसको ही मैंने हिंदी में भी समझाया, तो जो भी स्टूडेंट्स हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम से हमारे साथ जुड़ सकते हैं, किसी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो शिक्षण की अवधारणा, कॉन्सेप्ट को बात कर की बात है, उद्देश्य, शिक्षण की स्थिति, स्तर, फिर उसके बाद विशेषताएं शिक्षार्थी यानी कि लर्नर की विशेषताएं, फिर शिक्षण को प्रभावित करने वाले कारक, उच्च शिक्षा संस्थानों के तरीके, शिक्षण की सहायता प्रणाली, मूल्यांकन की पद्धतियां, मतलब ये सारी चीजें हमको पढ़नी है। चलिए अब बात करें, आज हमारी पहली क्लास है, श्री गणेश करते हैं हम अपनी क्लास का और teaching aptitude को समझने की कोशिश करते हैं। तो कॉन्सेप्ट ऑफ टीचिंग, सबसे पहली बात है आप कॉन्सेप्ट ऑफ टीचिंग को पढ़िए, समझ लीजिए। देखिए इंपॉर्टेंट बात है, जब हम छोटे हैं, छोटे से बड़े होते आ रहे हैं, जिंदगी में बहुत सारी चीजें हमको सिखाई गई हैं। आ, सबसे पहले टीचिंग जो होती है वो हमारे घर पर होती है, हमारे घर में हमारे फैमिली मेंबर्स, हमारी माँ, हमारे पिता हमको ये चीज़ें सिखाते हैं। तो शिक्षण की अवधारणा को समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले होता है कि नॉलेज ट्रांसफर, जो चीज आप जानते हैं उस चीज को किसी और को पहुंचाना, नॉलेज ट्रांसफर टीचिंग का सबसे पहला गुण होता है, ठीक है। तो शेयरिंग इंफॉर्मेशन, जो आपके पास है वो ही तो आप दूसरे को दोगे, तो एक इंफॉर्मेशन को शेयर करना, आप किसी कॉन्सेप्ट को जानते हैं और उस कॉन्सेप्ट को जानने के बाद आप उस कॉन्सेप्ट को शेयर कर रहे हैं किसी के साथ में, तो वो भी हो जाता है। अगर आपके पास में कोई स्किल है, उस स्किल को आप शेयर कर रहे हैं तो भी हो जाता है। तो इस तरीके से नॉलेज ट्रांसफर एक टीचिंग का प्रकार होता है। फिर आता है फैसिलिटेटिंग लर्निंग, मतलब क्या होता है, शिक्षा का संचालन, कि किस तरह से हम छात्रों को ज्ञान प्राप्त करने में मदद कर सकते हैं। देखिए हर चीज ना स्पून फीडिंग टाइप की नहीं होती कि लो भाई ये रट लो, लो भाई ये पढ़ लो, याद कर लो, हर चीज नहीं होती। आप इस तरह से टीचिंग करना चाहिए, होनी चाहिए कि जो स्टूडेंट है ना वो अपने आप सीखने पर ना मजबूर हो जाए, उसको इस तरीके का वातावरण मिले कि वो चीज़ों को अपने आप ही ग्रहण करे, है ना, अब्जॉर्ब करे चीज़ों को, तो वो हो जाता है जो टीचिंग है उसका संचालन, किस तरीके से हम उसको फैसिलिटेट कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है इसके में क्रिएटिंग teaching learning एनवायरनमेंट। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर सपोज करते हैं यहाँ आसपास बहुत ज़्यादा ढोल बज रहे हों, बैंड बाजा बज रहे हो और एक इस तरीके का एनवायरनमेंट हो कि बहुत शोर शराबा हो, तो क्या हम कुछ भी पढ़ाई कर सकते हैं? हम नहीं पढ़ सकते, ना ही हमें कुछ समझ में आएगा। क्यों नहीं समझ में आएगा? क्योंकि ये बात तय है कि हम जब हम पढ़ेंगे तो उस तरीके का एनवायरनमेंट नहीं मिल रहा है, ठीक है, बहुत वातावरण वैसा नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर यही बात ये हो जाए कि हमें जो कुछ भी हमने जहाँ कहीं पे भी हम पढ़ रहे हैं ना, वहाँ इतनी अच्छे से फैसिलिटी दी जा रही है, इतने अच्छे से लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, हमारे साथ में ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया जा रहा है कि हम खुद ही पढ़ने में मजबूर हो जाएं, सीखने पे मजबूर हो जाएं। हमारी इंद्रियां जो होती हैं, हमारी मतलब आँख, कान, नाक, सारी चीज़ें ना सिर्फ एक ही चीज़ पर फोकस हो जाएं, तो हमारा मन लगेगा पढ़ने में और हम जो भी चीज़ सीखेंगे ना वो बहुत अच्छे से सीखेंगे, जहाँ हमारे दिमाग को डाइवर्ट ना किया जा रहा हो, तो इन्वायरमेंट का बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। फिर आ जाता है असेसमेंट, किस तरीके से असेसमेंट किया जाता है, मतलब मूल्यांकन कैसे किया जाता है। तो ये सारी चीजें हैं जो टीचिंग को अफेक्ट करती है। अब बात कर लेते हैं शिक्षण के उद्देश्यों के बारे में। तो देखिए शिक्षण के क्या उद्देश्य हो सकते हैं। हम अगर सपोज करते हैं किसी को भी कुछ भी सिखाते हैं, पढ़ाते हैं, तो हमारा ये उद्देश्य होता है कि उस व्यक्ति को जो भी हम पढ़ा रहे हैं वो समझ में आ जाए, है ना। तो यही बात आ जाती है कॉग्निटिव ऑब्जेक्ट के बारे में, डेवलपिंग।
दो तीन कितने प्रकार के ऑब्जेक्ट होते हैं। तो पहले आ जाता है कॉग्निटिव, फिर आ जाता है अफेक्टिव, मतलब ज्ञानात्मक उद्देश्य, और फिर आता है आध्यात्मिक उद्देश्य। ठीक है, अब यहाँ पर ये क्या बात आ, बात आ जाती है, developing intellectual skills, understanding concept and promoting creative critical thinking. जब हम इस तरीके से पढ़ाने की बात करते हैं कि हम किसी के बौद्धिक विकास को इन्हेंस करें, तो वो आ जाता है किसमें, कॉग्निटिव डेवलपमेंट में, मतलब कॉग्निटिव ऑब्जेक्ट में। और दूसरी बात है कि हम उसकी वैल्यूज को इंक्रीज कर रहे हैं, उसके एटीट्यूड को सुधारने की कोशिश कर रहे हैं, उसको इमोशनल डेवलपमेंट में मदद कर रहे हैं, तो वो आ जाता है अफेक्टिव ऑब्जेक्ट। क्लियर? तो मतलब दोनों ही तरह के ऑब्जेक्ट बहुत जरूरी हैं। एक ऐसा नहीं है कि बस हमें उसे रट्टू तोता बना देना है, बल्कि उसे हमें इस तरह से सिखाना है कि जो भी कॉन्सेप्ट वो पढ़ रहा है उस चीज को वो आत्मसात कर ले। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स लोगों को देखा है, मतलब जिनके मार्क्स इतने अच्छे थे, मार्कशीट अगर उनकी देखी जाए तो इतने अच्छे मार्क्स हैं कि आप कहेंगे कि इनको तो बहुत नॉलेज है, लेकिन आज जब वो जो कुछ भी वो पढ़ के आए हैं ना, उसको आज उनसे पूछा जाता है तो उन्हें याद भी नहीं है कि ये हमने पढ़ा भी था। मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि उस वक्त सिर्फ उन्होंने किस तरीके से पढ़ा था, उन्होंने रटने के हिसाब से पढ़ा था कि आ, कैसे भी करके वो पढ़ाई कर लें और उनको उसके मार्क्स मिल जाएं। ठीक है, मार्क्स मिल जाए और वो जो भी रिजल्ट आया उसमें वो टॉप कर जाए। लेकिन ये पढ़ाई नहीं होती है, ये पढ़ाने का अर्थ ही नहीं होता। जब तक बच्चा उस चीज को आत्मसात नहीं कर रहा है, उसको आ, समझ नहीं रहा है, जब तक आपका पढ़ाना बेमकसद है और उसका पढ़ाना पढ़ना बेमकसद है। आगे बढ़ते हैं, इसी में नेक्स्ट जो उद्देश्य होता है वो होता है साइकोमोटर। अब साइकोमोटर का मतलब क्या होता है, देखिए एक तो हो जाता है कि हमने पढ़ लिया, समझ लिया, एक बात ये होती है कि उस चीज को हमने अपनी बॉडी के साथ में भी आ, समझा, मतलब हमने उसकी क्रियाविधि को भी समझा। तो जब हम आ, किसी चीज को आ, करके सीखते हैं, अपनी क्रियाओं से सीखते हैं, है ना, तो वो हमें और अच्छे से आत्मसात होता है। सपोज करते हैं आप कार चलाना सीखना चाहते हैं, आपने उसकी थ्योरी पढ़ ली, बहुत अच्छे से पढ़ ली, किसी ने बड़े अच्छे से आपको वीडियो देख दिखा दिखा के सिखा दिया, लेकिन जब तक आपको कार नहीं मिलेगी चलाने के लिए तब तक आप किस तरीके से स्टीयरिंग व्हील पकड़ा जाता है, कैसे उसमें राइट घुमाया जाता है, कैसे लेफ्ट घुमाया जाता है, कैसे गियर को चेंज किया जाता है, आप कुछ नहीं समझ पाएंगे। क्यों? क्योंकि क्या है ना, आपने उसका प्रैक्टिकल किया ही नहीं। हाँ, लेकिन जब आपने जो कुछ भी पढ़ा समझा था वो आपने कर भी लिया, तो आप डे बाय डे अपने आप को इम्प्रूव होते हुए खुद ही ऑब्जर्व करेंगे, है ना। तो ये होते हैं उद्देश्य। अब बात कर लेते हैं शिक्षण के स्तर के बारे में, कौन कौन से लेवल्स होते हैं टीचिंग के। तो देखिए शिक्षण के जो स्तर होते हैं वो क्या क्या होते हैं। स्मृति का स्तर होता है, आ, यहाँ पर तीन प्रकार के लेवल होते हैं। पहला आ जाता है मेमोरी लेवल, अंडरस्टैंडिंग लेवल और रिफ्लेक्टिव लेवल। हिंदी में क्या कहते हैं इसको? स्मृति, समझ और परिचित। ठीक है, अब देखिए इसको थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं कि स्मृति क्या होती है। जैसे हमने जो कुछ भी सीखा ना उसको मेमोराइज हम कर लेते हैं, याद हम कर लेते हैं। तो जो भी तथ्य हैं, परिभाषाएं हैं, मूल अवधारणाएं हैं, उनको याद करना और उसके बाद उनकी विशेषताओं का अभ्यास करना, ये किस लेवल पे आता है हमारा? मेमोरी लेवल पर। ठीक है, इसमें हम क्या करते हैं, याद करते हैं चीजों को। ये बेसिकली कब होता है? छोटे स्तर पे होता है। जैसे आपने देखा होता है प्राइमरी स्तर का जो बच्चा होता है तो उसको हर चीज याद कराई जाती है, one two three A B C D, इस तरह से उसको याद कराया। उसका मतलब उसको नहीं मालूम है, न जानने की कोशिश है, बस उसको क्या करने की कोशिश की जाती है कि कैसे भी करके वो याद कर ले। दूसरा आ जाता है समझ का। ठीक है, दूसरा समझ का मतलब क्या होता है? अंडरस्टैंडिंग, यानी कि आप अब चीजों को सिर्फ याद नहीं कर रहे बल्कि आप समझ रहे हो। अगर रेड और येलो कलर दोनों ही कॉम्बिनेशन में आएंगे तो ऑरेंज कलर बन जाएगा। अब ये चीज आपको याद नहीं करनी, आप इसको क्या करोगे, मिक्स करके कलर करके देखोगे, है ना। तो ये अंडरस्टैंडिंग लेवल हो रहा है, मतलब आपको समझ में आ रहा है। तो इसमें कॉम्प्रिहेंशन इन्वॉल्व हो जाता है, एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज, मतलब जो भी आप सीख रहे हैं उसका एप्लीकेशन कहाँ पर हो रहा है वो भी इन्वॉल्व हो जाता है। फिर आ जाता है connecting concept and explanation, explaining relationship, दोनों के बीच में संबंध को भी हम जान लेते हैं। फिर आ जाता है reflective level, encourage the critical thinking, analysis, synthesis और इवेल्युएशन और क्रिएटिविटी। ठीक है, इसमें आ जाता है परिचित स्तर में आ जाता है जो भी चीज हमने सीखी ना उसका रिफ्लेक्शन कैसे आ रहा है, तो आपकी विचारशील सोच बन रही है, आप एनालिसिस करना सीख रहे हैं, चीजों का मूल्यांकन करना सीख रहे हैं, रचनात्मकता मतलब क्रिएटिविटी को बढ़ा रहे हैं, तो ये सारी चीजें होती हैं। तो आपको समझ में आया कि जो मेमोरी लेवल ऑफ टीचिंग होते हैं वो कितने प्रकार के हो जाते हैं, तीन प्रकार के हो जाते हैं। पहले तो आप किसी भी चीज को ना समझते हुए सिर्फ याद कर लीजिए, सीख, फिर उसके बाद दूसरी बात में आ जाएगा क्या, पहले सिर्फ याद करना है, दूसरे नंबर पे आपको चीजों को समझना है, समझने के बाद फिर उसका रिफ्लेक्शन भी देना है कि किस तरीके से उस चीज को एक्सप्रेस किया जाता है। ठीक है ना, तो ये तीन स्तर आपको समझ में आ गए होंगे। आगे हम बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं विशेषताओं के बारे में। कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन से होते हैं, शिक्षण की जो विशेषताएं होती हैं इनके बारे में समझेंगे। तो देखिए फर्स्ट तो आ जाता है नॉलेज, फिर आ जाता है कम्युनिकेशन स्किल। अब नॉलेज में in depth understanding in the subject matter being taught, मतलब किसी भी शिक्षार्थी के पाठ्यक्रम में विषय की गहन अध्ययन का होना, मतलब उसका ज्यादा से ज्यादा जानना, ये कहलाता है। संचार कौशल की बात हो जाती है कि कम्युनिकेशन स्किल, जानकारी और विचारों को स्पष्ट करना और प्रभावी ढंग से साझा करना। क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट इसमें आ जाती है एडॉप्टेबिलिटी, एंगेजमेंट, फीडबैक।
ठीक है, अब यहाँ पे संलग्नता मतलब ज्यादा से ज्यादा लोग इसके साथ में क्या हो, जुड़े, संलग्न हो, अडॉप्ट करें चीजों को। ठीक है, तो जो टीचिंग हो रही है वो कैसी होनी चाहिए, रुचिकर होनी चाहिए, इंटरेस्टिंग होनी चाहिए। अब देखिए मोनोटोनस हो जाए ना तो मजा ही नहीं आता है। जैसे आपने कई जगह देखा होगा कि हमको कहीं जू में ले जाते हैं या फिर कहीं ऐसी जगह पे ले जाते हैं जहाँ पे हमारी जो सारी इंद्रियां हैं ना वो भी वर्क कर रही हैं, केवल हम आ, किताब में लिखा हुआ पढ़ नहीं रहे हैं, हमें कुछ ऐसा नहीं कि सिर्फ बोला जा रहा है, हमको बोला जा रहा है सुनो, बल्कि इस तरीके से दिखाया भी जा रहा है, विजुलाइज भी कराया जा रहा है, तो वो चीज़ें हमें याद नहीं करने की जरूरत नहीं होती, अपने आप ही याद हो जाती है। तो इंटरेस्टिंग बनाना बहुत ज़रूरी है ताकि उसमें बच्चा अब उस चीज़ को अडॉप्ट करे। फिर छात्रों की इंगेजमेंट भी बहुत ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि छात्र बैठा तो क्लासरूम में बट उसका मन तो प्लेग्राउंड के लिए जा रहा है। आपकी क्लास में जो टीचिंग हो वो इतनी रुचिकर होनी चाहिए कि बच्चा बैठे भी और मेंटली फिजिकली वहीं पर ध्यान भी दे। और उसके बाद में छात्रों से फीडबैक भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कि जो भी उन्होंने सीखा है उन्हें समझ में आया है या फिर नहीं आया। आगे बढ़ते हैं, एम्पैथी। एम्पैथी का मतलब होता है सहानुभूति से, असेसमेंट का मतलब होता है मूल्यांकन से। तो छात्रों में आ, जो भी सीख रहे हैं विशिष्ट परिस्थितियों में उनको समझाना चाहिए, उनको संबोधित करना चाहिए। Understanding, addressing the diverse needs and background of learner. इसके बाद में नियमित रूप से छात्रों की प्रगति और मूल्यांकन को समायोजित करना असेसमेंट कहलाता है। देखिए कोई भी चीज़ सीखना एक बात हो जाती है, जैसे हमारी मम्मी लोग जब हम छोटे थे, जब क्लास, जब सभी, मेरे हिसाब से ये सभी स्टूडेंट्स के साथ में हुआ होगा, जब उनकी मदर खाना बनाती थी ना तो उनको स्लैब पर ही बिठा देते बच्चों को, वहीं पर रोटी सेकते सेकते मम्मी क्या करती थी, बताओ चलो ए से बी तक, जेड तक सुनाओ, चलो वन टू टेन सुनाओ, वन टू थ्री सुनाओ, ट्वेंटी तक सुनाओ, टेबल सुनाओ, तो इस तरीके से बोलते जाती थी। तो मतलब क्या कराती थी वो, मेमोराइज करवाती थी। तो इस तरह से हमारी चीजें ना अपने आप ही हम उस पर ग्रो हो जाते हैं। उसके बाद फिर वो पूछती थी तो वहां पर हमारा साथ ही साथ में मूल्यांकन भी होता जाता था। ठीक है, तो मूल्यांकन भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। अब कहते हैं कि शिक्षण की बेसिक रिक्वायरमेंट क्या क्या होती है, कौन कौन सी मूलभूत आवश्यकताएं होती हैं। तो सबसे पहले तो भाई सब्जेक्ट नॉलेज तो होना चाहिए कि क्या पढ़ाने वाले हैं, उसका नॉलेज आपके पास में होना चाहिए। पेडागॉजिकल स्किल, अब ये एक शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत ज़्यादा यूज होने वाला शब्द शब्द है कि पेडागॉजिकल स्किल। तो understanding teaching method, strategy and technique. देखिए पेडागॉजी का मतलब होता है शिक्षण, एक तरह से शिक्षण शास्त्र भी कहते हैं, शिक्षण दक्षता भी कहते हैं। तो आप पढ़ा रहे हैं तो आप पढ़ाएं कैसे कि आपका पढ़ाना दूसरे को समझ में आ जाए, आप कैसे एक्सप्लेन करें, किस तरीके से एग्जाम्पल्स दें, कैसे आप आ, अपनी नोट्स को बनवाएं, तो ये सारी ही चीजें किसके अंतर्गत आती हैं, पेडागॉजिकल स्किल के रूप में आती हैं। फिर नेक्स्ट आता है कम्युनिकेशन स्किल। देखिए अगर आप पढ़ा रहे हैं, मैं आप समझते हैं हिंदी और मैं समझूं मैं बोलूँ सिर्फ इंग्लिश तो मेरी बातें आपको आधे से ज़्यादा नहीं समझ में आएंगी, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात ये होती है कि सपोज चलो आपको थोड़ी बहुत समझ में आ रही है क्योंकि आप बोलना नहीं जानते हैं लेकिन सुनना समझना जानते हैं, तो अगर आपको कुछ भी आवश्यक हुआ कि आप मुझसे पूछना चाहते हैं, जो आप के मन में प्रश्न उठ रहे हैं और आप इंग्लिश बोलना नहीं जानते, तो आपकी कम्युनिकेशन वीकनेस की वजह से आप मेरे से कुछ नहीं पूछेंगे और आपसे जब पूछा जाएगा कि आपको समझ में आ गया तो आप क्या कहेंगे कि हाँ मुझे समझ में आ गया, और हाँ करके आप निकल जाएंगे, जबकि आपके मन में बहुत सारे प्रश्न हैं। तो कम्युनिकेशन होना बहुत ज़रूरी होता है कि जब भी हम बात करेंगे, संवाद करेंगे, तो हमें चीज़ें समझ में आती हैं कि आपका बताया सामने वाले को कितना समझ में आया है। इसके बाद क्या बात आती है, पेशेंस एंड एम्पैथी। धैर्य होना बहुत ज़रूरी है। एक टीचर में जितना धैर्य होता है उतना धैर्य किसी के अंदर नहीं होता है, क्योंकि वो एक ऐसे स्टूडेंट को जो कि बहुत ब्रिलियंट है और एक ऐसे स्टूडेंट जो बहुत डल है, उनको एक ही क्लासरूम में पढ़ाता है। तो जो ब्रिलियंट स्टूडेंट है वो तो बहुत जल्दी समझ रहा है, लेकिन डल स्टूडेंट धीरे धीरे समझ रहा है। तो उन दोनों को ही इस क्लासरूम में एक साथ पढ़ाना, तो पेशेंस बहुत होना ज़रूरी होता है और सहानुभूति होना भी ज़रूरी होता है। ये ऐसा नहीं कि जिसको कुछ समझ नहीं आ रहा तो उसके साथ में रूड बिहेवियर हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर कंटिन्यूस लर्निंग, कभी भी आप चाहे टीचर हो चाहे स्टूडेंट हो, आपकी जो लर्निंग हैबिट्स हैं वो लगातार बनी रहनी चाहिए। इसके बाद में आता है रिसोर्सफुलनेस, मतलब देखिए जरूरी है कि जब हमें जिस भी चीज की आवश्यकता है हमें वो उपलब्ध कराई जा रही है, तो रिसोर्सफुलनेस होना चाहिए। फिर होती है ऑर्गेनाइजेशनल स्किल, मतलब संगठन कौशल। तो ये सारी चीजें हैं जिनकी आवश्यकता पड़ती है जब हम ए, किसी भी टीचिंग लर्निंग की प्रोसेस से गुजरते हैं। अब बात आ जाती है टीचिंग डेफिनेशंस के बारे में। तो देखिए मैं आपको बताऊं स्टूडेंट्स, टीचिंग डेफिनेशन हजारों हैं, बहुत सारी आपको डेफिनेशंस मिलेंगी, आ, पर आप कैसे समझें कि आपको कौन सी डेफिनेशन याद करनी है, कौन सी करनी है। यहाँ तो मैं मॉरिसन की डेफिनेशन, जैक्सन की दे रही हूँ, लेकिन ज़रूरी नहीं है ना कि इसी डेफिनेशन से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आ, एक बात तो आपको ये करना है कि आपको पीवाईक्यू जरूर पढ़ने हैं, ठीक है। ये तो बात आपको समझ में आती ना। पीवाईक्यू क्या करना है, मतलब पिछले सालों के प्रश्न पत्र जरूर देखने हैं, और पिछले सालों के प्रश्न पत्र जब आप सॉल्व करेंगे तो कई बारी बहुत सारी चीजें आपको वहां से मिलेंगी। बहुत सारे क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि इस डेफिनेशन के बारे में बताइए, ये किसने दिया था। तो मैक्सिमम टाइम पे जिस डेफिनेशन के बारे में पूछा जाता है ना, उसको आप जरूर याद कर लीजिए, ठीक है ना। बाकी यहाँ पर मैं मॉरिसन की दे रही हूँ, शिक्षण अधिक परिपक्व व्यक्तित्व और कम परिपक्व व्यक्तित्व के बीच में अंतर्गत एक संपर्क है। अधिक परिपक्व कौन हो गया, टीचर हो गया, ठीक है। और जो कम परिपक्व है वो कौन हो गया, स्टूडेंट हो गया। और दोनों के बीच में एक तरीके से एक आदान प्रदान हो रहा है नॉलेज का, वो कहलाती है टीचिंग। जैक्सन ने क्या है, शिक्षण दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में आमने सामने की मुठभेड़ है, जिनमें से एक शिक्षक अन्य प्रतिभागियों छात्रों में कुछ बदलाव रखने का इरादा रखता है।
ठीक है ना। हाउ की भी डेफिनेशन है, इस तरह से बहुत सारी डेफिनेशन है, पर डेफिनेशन आपको वैसे ही देखना है जैसे मैंने आपको बताया है। अब बात कर लेते हैं विशेषताओं के बारे में, कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। तो knowledge of the subject matter, first communication skill, मतलब दोनों में आपस में वार्तालाप बहुत अच्छी होनी चाहिए। पैशन ऑफ टीचिंग बहुत ज़रूरी है। एक टीचिंग ऐसी प्रोफेशन है ना जिसमें आपको मजा आना चाहिए जब आप टीचर बन रहे हैं, तब तो बहुत अच्छी बात आती है। अडॉप्टेबिलिटी, स्वीकार्यता होनी चाहिए, लोगों को एक्सेप्ट करने की बात आनी चाहिए, चीज़ों को जानने की। क्लासरूम मैनेजमेंट बहुत आवश्यक है, क्योंकि एक टीचर की क्लास में ना चालीस से साठ बच्चे होते हैं और अलग-अलग मेंटल एबिलिटी के बच्चे होते हैं, अलग-अलग स्किल के बच्चे होते हैं, उन सभी को आपको एक साथ मैनेज करना है, साथ ही साथ में अपना कोर्स भी पूरा करना है। तो management is very important. Patience होना बहुत इंपॉर्टेंट है, एम्पैथी यानी सहानुभूति होना इंपॉर्टेंट है, मोटिवेशन स्किल भी होनी बहुत ज़रूरी है कि आप लगातार खुद को मोटिवेट रखें। असेसमेंट एंड फीडबैक, मूल्यांकन अच्छे तरीके से होना चाहिए, बच्चों का फीडबैक उन्हें बहुत अच्छे से दिया जाना चाहिए। कंटिन्यू प्रोफेशनल डेवलपमेंट और कंटिन्यूस हमेशा ही उनका जो प्रोफेशनल डेवलपमेंट है वो भी होता रहना चाहिए, ठीक है ना। तो ये तो हमने पढ़ लिया। आगे बात कर लेते हैं शिक्षक के शिक्षण के चरणों के बारे में। कौन कौन से चरण होते हैं? प्री एक्टिव जो होता है चरण, मतलब जो फर्स्ट चरण कहलाता है पूर्व संक्रियात्मक चरण कहलाता है, जिसमें बहुत ही इनिशियल लेवल पर टीचिंग होती है। फिर उसके आता है इंटरैक्टिव फेज, है ना, जिसमें कि दूसरा चरण होता है जब बच्चे को ज्यादा जानना समझना आ जाता है। फिर आता है पोस्ट एक्टिव, जिसको कहा जाता है अनुवर्ती समाकलन, जो कि मतलब बाहर बड़े बच्चों के लिए किया जाता है, ठीक है। तो चलिए हम एक एक चरण को अच्छे से देख लेते हैं। प्री एक्टिव जो चरण होता है, लक्ष्य का निर्धारण करना, पढ़ाई जाने वाली विषय सामग्री का चयन करना, विचारों की व्यवस्था करना, अंतर्ज्ञान पद्धति का चयन करना, शिक्षण राजनीतियों का विकास, रणनीतियों का विकास करना और कक्षा की प्रवधि अवध जो अवधि है उसका भी विकास करना, ठीक है ना। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट जो दूसरा है इंटरैक्टिव फेज की बात करें तो पहला जो ऑपरेशन है जो कक्षा के आकार को समझने के लिए बताया जाता है, उसके बाद का जो चरण होता है वो कहलाता है इंटरैक्टिव चरण, है ना, इंटरैक्टिव फेज, जिसमें शिक्षार्थियों की संख्या, संख्या लापरवाह उदासीन विद्यार्थियों की संख्या, तेज शिक्षार्थियों की संख्या, उपद्रवी शिक्षार्थियों की संख्या के बारे में पता होना चाहिए, है ना। और शिक्षार्थी को जानना दूसरी गतिविधि है जिसका अर्थ नए विद्यार्थियों के ज्ञान के बारे में समझना है। कुल मिला के ये बात आ जाती है, इसमें इंटरेक्शन होता है स्टूडेंट का टीचर के साथ में। आ, फिर उसके बाद में आता है स्टार्टिंग टीचिंग, पढ़ाना शुरू करना तीसरा ऑपरेशन है जिसमें शिक्षक पढ़ाना शुरू करता है, पहल और प्रतिक्रिया दी जाती है, मौखिक अंतःक्रिया के रूप में भी जाना जाता है।
फिर आता है पोस्ट सक्रिय चरण, जिसमें आ जाता है व्यवहार को परिवर्तन करने के सटीक आयामों को निर्धारित करना, पहला ऑपरेशन है। फिर उसके बाद में परीक्षण उपकरणों और तकनीकों का चयन करना, ये दूसरा ऑपरेशन है। फिर परीक्षण की रणनीतियों को बदलना तीसरी गतिविधि होती है। चलिए अब मॉडल ऑफ टीचिंग के बारे में बात कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है मॉडल ऑफ टीचिंग के बारे में। तो शिक्षण मॉडल कौन कौन से हैं? फर्स्ट आ जाता है बिहेवियरिज्म का, फिर आ जाता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट। अच्छा, जहाँ कहीं भी ये संज्ञान और कॉग्निटिव शब्द का उपयोग किया जा रहा है उसका अर्थ आप समझने की कोशिश करें। कॉग्निटिव का मतलब होता है बुद्धि से तात्पर्य, मतलब जो कुछ भी हम समझ में आ रहा है ना, समझ के अंदर जुड़ रहे हैं, वो आ जाता है कॉग्निटिव मॉडल के अंतर्गत। फिर आ जाता है सोशल लर्निंग प्रोसेस, सामाजिक शिक्षण सिद्धांत, इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल, सूचना प्रसंस्करण मॉडल। फिर आ जाता है कंस्ट्रक्टिविज्म यानी कि रचनात्मक सिद्धांत, डायरेक्ट इंटरेक्शन मतलब प्रत्यक्ष सिद्धांत, फिर डिफरेंशिएट विभाजित शिक्षण और फ्लिप्ड यानी कि जो कुछ चेंज होता रहता है, है ना। तो ये सारी चीजें हैं जो हमें समझनी पड़ेंगी। इन मॉडल के बारे में हम लोग और डिटेल में बहुत अच्छे से आगे पढ़ेंगे। तो ये थी आज की हमारी पहली क्लास। I hope आपको क्लियरली समझ में आया होगा, टीचिंग के कॉन्सेप्ट को समझने की हमने इसमें कोशिश की थी। आ, तो अगर आप हमारे साथ में जुड़कर अपनी एग्जाम टारगेटेड स्टडी करना चाहते हैं तो पहली बात तो आपको ये याद रखनी है, रेगुलरली आपको पढ़ाई करनी है। नोट्स अगर परचेस करना है तो जरूर मुझसे बताइए, आप मुझे इस एप्लीकेशन पे भी कंसल्ट संपर्क कर सकते हैं, नहीं तो आप मुझे दिए हुए नंबर पर डायरेक्टली मैसेज करें, मैं उसमें भी आपको नोट सेंड कर दूंगी। एमसीक्यू को रेगुलरली सॉल्व करना है, आ, कोई भी रिकॉर्डेड वीडियो है उनको रेगुलरली आपको देखना है, पाँच सालों के पेपर को सॉल्व करना है, ठीक है। ये हमारे सारे सोशल मीडिया के हैंडल्स हैं और कॉन्टेक्ट लिस्ट है। ये नंबर जो है हमारा, इस नंबर पे आपको कोई भी क्वेरी होती है, नोट्स खरीदना है या फिर कुछ भी आपको कुछ पूछना है तो आप इस नंबर पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। और अगर नहीं भी कुछ खरीदना है तो भी आप मुझे मैसेज करें, हमारा जो ग्रुप है उसमें मैं आपको ऐड कर लूंगी। बाकी टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइए, टेलीग्राम पर आपको यहाँ का आ, सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इस वीडियो को यहीं पे फिनिश करते हैं। I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो जाते जाते लाइक जरूर करना और रेगुलरली सात बजे हमारे साथ जरूर जुड़ना, क्योंकि इस तरह की क्लासेस आप जब जुड़ते हैं ना, आपकी जो संख्या मिलती है उस संख्या से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो करती हूँ इस क्लास को यहीं फिनिश, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।